जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में दोस्तों हम लोग अध्ययन करने वाले हैं क्लास 10th का दोस्तों, जो हम लोग science का unsolved का सेट कर रहे हैं। दोस्तों आपको बता दें कि बोर्ड एग्जाम की तैयारी बहुत जोरों से आप लोग कर रहे हो, हम जान भी रहे हैं। लेकिन दोस्तों आपको एक चीज ये बता दें कि unsolved को पढ़ने के साथ साथ इसको सॉल्व भी करिए, जिस प्रकार से हम बताते हैं उस प्रकार सॉल्व भी करिए, ठीक है दोस्तों। दोस्तों आज का जो सेट है हम लोग set 5 NN कर रहे हैं, जिसका हम लोग फर्स्ट पार्ट में हम लोगों ने फिजिक्स को कर लिया था। अब सेकंड पार्ट में हम लोग इस पार्ट में यानी केमिस्ट्री को पूरा खत्म करेंगे और थर्ड पार्ट में बायोलॉजी को पूरा खत्म करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो बने रहिए वीडियो को अंत तक, बिना स्किप किए वीडियो को देखते रहिए। इसको वीडियो को स्किप बिल्कुल भी नहीं करना है। वीडियो को स्किप करने से क्या होगा कि दोस्तों वीडियो कट हो जाती है, जिससे कि आपको परेशानी आती है, समझ में कम आता है, वीडियो कट हो जाती है, इसलिए वीडियो को स्किप नहीं करना है, ठीक। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। पहला क्वेश्चन पांचवें का शुद्ध जल का पीएच मान है। तो ये तो सिंपल क्वेश्चन है, पीएच मान में हमने पढ़ाया था। शुद्ध जल का पीएच मान क्या होता है? 7। अगर पीएच मान 7 से कम है तो अम्लीय, पीएच मान 7 से ज्यादा है तो क्षारीय, तो जानते ही हो। तो शुद्ध जल का पीएच मान 7, ऑप्शन आपका तीसरा सही गया। निम्नलिखित में से कौन सी धातु साधारणतः ताप पर जल से अभिक्रिया करती है? कॉपर, लोहा, जस्ता, सोडियम। आपको पता है कि सोडियम, पोटेशियम ये दोनों धातु ये जल से अभिक्रिया कर लेती है, इसीलिए इसको हम लोग जानते हैं कि हम लोग इसको केरोसिन में रखते हैं, क्योंकि जल से क्रिया करके, वायु से क्रिया करके ये अपने आप को आग यानी आग जला लेती है, यानी आग पकड़ लेती है, इसलिए इसको हम लोग जल में या वायुमंडल में नहीं रखते हैं, केरोसिन में रखते हैं, ठीक। प्रोपेनल में क्रियात्मक समूह है तो CHO जो है ये अल समूह है, जिसको हम लोग एल्डिहाइड भी कहते हैं, तो यही अल समूह है, यही हमारे प्रोपेनल का है। बाद में सेकेंड पार्ट का आपका कीटोन का है और थर्ड आपका ऑल का है और जो फोर्थ है वो ओइक का है, ठीक। पहला ऑप्शन सही गया। 6 का फॉर्मेल्डिहाइड और एसिटिक अम्ल का IUPAC name एवं रासायनिक सूत्र लिखिए। सबसे पहले हम लोग लिखेंगे उत्तर 6 का का। क्या लिखेंगे हम लोग? उत्तर 6 का का। उत्तर 6 का का में हमसे IUPAC नाम और रासायनिक नाम पूछा गया किसका? फॉर्मेल्डिहाइड। क्या है? फॉर्मेल्डिहाइड। तो फॉर्मेल्डिहाइड, अब फॉर्मेल्डिहाइड का फार्मूला होता है दोस्तों, आपको बता दे कि इसका जो फार्मूला होता है CHO, ये दर्शाता है एल्डिहाइड समूह को। तो हम लोग लिखेंगे HCHO, HCHO, ये हो गया इसका रासायनिक नाम। क्या हो गया इसका रासायनिक सूत्र? ये रासायनिक नाम, ये रासायनिक सूत्र, ये हो गया रासायनिक सूत्र। अब IUPAC नाम बताना है आपको। IUPAC में क्या होगा, कितने कार्बन है, एक कार्बन है, एक कार्बन होने पर मेथ और CHO होने पर होता है अल, तो ये हो गया मेथेनल या मेथेनल, तो ये हो गया इसका IUPAC name. और एसिटिक अम्ल का IUPAC नाम रासायनिक सूत्र एसिटिक अम्ल। हमसे अगला इन्होंने कहा है एसिटिक अम्ल, क्या कहा गया है, एसिटिक अम्ल। इसका रासायनिक सूत्र क्या है, इसका रासायनिक सूत्र होता है CH3COOH। ये हो गया इसका रासायनिक सूत्र। ये क्या हो गया इसका रासायनिक सूत्र। अब इसका IUPAC हमें बताना है। IUPAC क्या हो जाएगा, कितने कार्बन है, तो एक कार्बन दो कार्बन, तो ये हो जाएगा आपके पास मेथ के बाद नंबर लगता है एथ, तो ये हो गया एथ। अब COOH, तो ये हो गया ओइक समूह, तो ये हो गया एथेन, और ओइक समूह तो हो जाएगा एथेनोइक अम्ल। तो इसका रासायनिक नाम क्या हो गया, एथेनोइक अम्ल। इसके बाद 6 का खा, क्या होता है जब अवकोष्ठक में केवल रासायनिक समीकरण दीजिए। प्लास्टर ऑफ पेरिस को गर्म किया जाता है और खाने के सोडे को गर्म किया जाता है, दोनों चीज को गर्म कर रहे हैं। तो ध्यान रखना, प्लास्टर ऑफ पेरिस को अगर हम लोग गर्म करते हैं तो वो कैल्शियम सल्फेट में बदल जाता है और अधिक गर्म करते रहोगे तो धीरे धीरे काला पड़ जाता है। इसलिए हम लोग किसको गर्म करते हैं, जिप्सम को गर्म करते हैं, प्लास्टर ऑफ पेरिस बनाते हैं। प्लास्टर ऑफ पेरिस में जल डाल देते हैं, जिप्सम का रूप ले लेता है। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस को गर्म कर रहे हैं तो कैल्शियम सल्फेट बनेगा, ठीक है, और उसमें निर्जलन हो जाएगा, वो जल निकल जाएगा उसमें। तो सबसे पहले हम लोग लिखेंगे उत्तर 6 का खा। क्या लिखेंगे हम लोग, उत्तर 6 का खा। और हम लोग किसको गर्म कर रहे हैं, प्लास्टर ऑफ पेरिस को। प्लास्टर ऑफ पेरिस का दोस्तों फार्मूला क्या होता है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का फार्मूला होता है CaSO4 into half H2O, और इसको करेंगे गर्म तो ये हो गया गर्म का निशान, और ये कैल्शियम सल्फेट में बदल जाएगा CaSO4, और जल इसका निकल जाएगा, निर्जलन हो जाएगा ना, ये सूखेगा धीरे धीरे। बैल करो एक बार एक बार SO4 एक बार SO4 एक बार, आधा H2O, यहाँ पर एक H2O है। अब इसका करना पड़ेगा हमें बैलेंस, क्योंकि यहाँ पर है आधा H2O, यहाँ पर आधा H2O और यहाँ पर एक H2O। तो सबसे पहले इसको एक काम करते हैं कि Ca एक बार SO4 एक बार, तो यहाँ पर आधा का गुणा कर दो। किसका गुणा कर दो, जैसे ही हम लोग आधा का गुणा करेंगे, या फिर एक काम करते हैं इसमें अगर आधा का गुणा नहीं करेंगे तो इसमें करेंगे हम लोग दो का गुणा। इसमें किसका गुणा करेंगे हम लोग, दो का गुणा। तो दो का गुणा कर दो, कैसे, दो का गुणा इसमें कर दो और दो का गुणा इसमें कर दो। दो का गुणा जब हम लोग 1/2 में करेंगे ना, 1/2 में दो का गुणा करेंगे कट जाएगा तो एक हो जाएगा। तो Ca CaSO4 दो बार, तो CaSO4 दो बार, और ये हो गया एक जल और ये हो गया एक जल, दो का गुणा इसमें, दो का गुणा इसमें कर दो। दूसरा कंडीशन में ये क्या कर रहा है, दूसरा कंडीशन में खाने के सोडे को गर्म करने पर, तो दूसरा क्वेश्चन हमसे ये कहा गया है खाने का सोडा को गर्म करेंगे। खाने का सोडे का रासायनिक सूत्र क्या होता है? खाने का सोडा का रासायनिक सूत्र है NaHCO3, जिसको हम लोग कहते हैं सोडियम बाइकार्बोनेट। इसको गर्म करेंगे, सोडियम बाइकार्बोनेट, खाने का सोडा बनता किससे? सोडियम कार्बोनेट को हम लोग ब्राइन में मिलाते हैं, जल में मिलाते हैं, जल, सोडियम कार्बोनेट को जल में मिलाते हैं। तो जल मिलाने पर और कार्बन डाइऑक्साइड की क्रिया करने पर हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड बनता है, और जिससे कार्बन डाइऑक्साइड नहीं मतलब ये खाने का सोडा बनता है। खाने का सोडा जिससे बनता है अगर गर्म करेंगे तो उसी में टूटता है वो, तो वही होगा NaHCO3। सबसे पहले हमारे पास ये किससे बना है, तो ध्यान देना कि H जो है इसको गर्म करेंगे तो ये इसको ऑक्सीजन को लेकर H2O बना देगा ये, तो ये हो जाएगा H2O plus CO3, इसको गर्म करने पर ये CO2 के रूप में बदलेगा तो CO2। अब हमारे पास Na और CO3, तो ये बन जाएगा Na2CO3, क्या बन जाएगा Na2CO3 sodium carbonate. ठीक, अब हम लोग इसका बैलेंस करेंगे, Na को दो बार देखकर तुरंत इसमें दो का गुणा कर देंगे, Na हो गया दो बार, Na हो गया दो बार, C हो गया दो बार, C हो गया यहाँ पर एक बार, दो का गुणा कर देंगे, दो का गुणा कर देंगे, C के बैलेंस पूरी H हो गया दो बार, H हो गया दो बार, O हो गया 3 दूनी 6 बार, O हो गया यहाँ पर 3 4 और 2 दूनी 4। तो यहाँ पर C की गिनती हमारे पास, O की गिनती हमारे पास ज्यादा हो रहा है। इस दो को हम लोग हटा देंगे क्योंकि C तो हमारे पास एक बार ये है, एक बार ये है, दो C हो गया। देखो फिर से एक बार, यानी दो बार, यानी दो बार, C दो बार है ना, तो C एक बार दो बार, और H दो बार, तो H दो बार, O हो गया 3 दूनी 6 बार, तो 3 4 और 2 6 बार। ठीक, ये हो गया इसका बैलेंस। अब दोस्तों इसका तीसरे जो हमारे पास क्वेश्चन था 6 का खा, इसको 6 का गा, परमाणु क्रमांक 17 वाले तत्व का आवर्त सारणी में वर्ग व आवर्त लिखिए। तो हमारे पास क्या लिखना पड़ेगा हमें, सबसे पहले लिखना पड़ेगा उत्तर 6 का गा। क्या लिखेंगे, उत्तर 6 का गा। अब हमारे पास क्या दिया गया है, परमाणु क्रमांक दिया गया 17, परमाणु क्रमांक क्या दिया गया है 17। अब हमें क्या क्या बताना है इसमें, हमें आवर्त सारणी में वर्ग और आवर्त दोनों बताना है, वर्ग बताना है और आवर्त बताना है, कौन से वर्ग में है और आवर्त क्या है।
अब ध्यान देना, ये किसका है तत्व जो है ये 17, तो ये क्लोरीन का है, क्योंकि क्लोरीन का होता है 17। क्लोरीन क्या होता है 17। इसको परमाणु क्रमांक में तोड़ेंगे तो 2, 8 और 7 आएगा, क्योंकि परमाणु क्रमांक तोड़ने का नियम हमने बताया था आपको। क्या तोड़ते हैं हम लोग तोड़ते हैं 2, 8, 8, 18 और 32 पे तोड़ते हैं ना। तो इसके अनुसार हमारे पास यहाँ पे 2 और 8 10 हो गया और बचा कितना 7। तो हमारे पास ये जो आवर्त है 1 2 3, क्योंकि 7 आ गया ना, तो 1 2 3, तो ये कितने आवर्त पे है, तीसरे आवर्त पर है। तो हम लोग कहेंगे तीसरे, ये 7 आ गया ना, तो 7 क्या दर्शा रहा है, तीसरे आवर्त पर है ये। चलो आपने लिखा है तीसरे आवर्त पर। वर्ग कौन सा है, अब ध्यान देना, क्लोरीन जो है, क्लोरीन किसका है, 17 है ना, तो 17 का मतलब है 17वें वर्ग पर है, और 17वें वर्ग को हम लोग 7वां वर्ग कहते हैं, तो ये लिखेंगे 7A। कौन से वर्ग पर है, 7A। आवर्त किस पर है, तीसरे आवर्त पर है, क्योंकि 7 आ गया लास्ट में ना, 1 2 3, तो तीसरे आवर्त पर हो गया। और ये लास्ट वाला 7 नहीं, ये 7 जो है ना, इसको देख के बताया जाता है कि ये 7 पर है, ठीक, वर्ग 7A पर है। और हालांकि 7 पर लास्ट में 7 ही आता है अधिकतर तत्वों के, इसके तत्व जो भी है। इसके बाद 7 में का खनिज तथा अयस्क की परिभाषा एवं उदाहरण दीजिए। बोर्ड एग्जाम आपको हेडिंग डाल लेना है, उत्तर 7 में का डालना है और हेडिंग डाल लेना है खनिज। ठीक, खनिज किसे कहते हैं, तो दोस्तों जो खानों से प्राप्त करते हैं उसे खनिज कहते हैं, यानी भूपर्पटी के अंदर से, पृथ्वी के अंदर से जो भी धातु प्राप्त करते हैं उसे खनिज कहते हैं। ठीक हो गया। अयस्क की परिभाषा दीजिए। अब अयस्क किसे कहते हैं, जो हम लोग खनिजों से सरलता पूर्वक आसानी से प्राप्त कर ले उसे अयस्क कहते हैं। जो पृथ्वी से प्राप्त करेंगे उसे खनिज, और जो हम लोग खनिजों से प्राप्त करेंगे उसे अयस्क। इसका एक एक उदाहरण, इसका उदाहरण भी दीजिए, लिखिए। अब हमें लिखना क्या है, सबसे पहले बोर्ड एग्जाम में लिखना उत्तर 7 का का, उत्तर 7 का का। सबसे पहले आपको क्या लिखना है, खनिज। तो खनिज की परिभाषा हमने जो बता दिया है वही लिख लेना। इसके बाद आपको लिखना है अयस्क, अयस्क की परिभाषा अभी हमने बता दिया वही लिख लेना। ठीक, अब खनिज का उदाहरण क्या हो गया, जैसे खनिज का उदाहरण और अयस्क का उदाहरण सेम उदाहरण होता है। सभी खनिज अयस्क, देखो सभी अयस्क खनिज होते हैं। एक चीज और ध्यान देना, मूलभूत अंतर, सभी अयस्क खनिज है, सभी अयस्क खनिज है, सभी खनिज अयस्क नहीं है, क्योंकि हर एक खनिजों को हम लोग अयस्क, हर एक खनिजों को हम लोग आसानी से प्राप्त नहीं कर सकते, इसलिए सभी खनिज अयस्क नहीं है, लेकिन जो खनिज से प्राप्त करते हैं वो अयस्क होता है, इसलिए सभी अयस्क खनिज है। दोनों का सेम एक ही उदाहरण दे सकते हो, फिर भी हम अलग अलग उदाहरण दे रहे हैं। जैसे CuFeS2, CuFeS2 copper pyrite, और ये हो गया Al2O3 into 2H2O aluminium का ऑक्साइड, तो ये हो गया एल्यूमिनियम बॉक्साइड कॉपर पायराइड। तो ये दोनों हालांकि अयस्क ही है, ये भी अयस्क है, ये भी अयस्क है। और हालांकि अलग अलग उदाहरण पर ले लिया, खनिज के ले लिया कॉपर पायराइड और अयस्क में ले लिया हमने एल्यूमिनियम बॉक्साइड। ठीक, एल्यूमिनियम का बॉक्साइड।
तो ये कॉपर का प्रमुख अयस्क है, ये एल्युमिनियम का प्रमुख अयस्क है, ठीक। इसके बाद अगला क्वेश्चन सातवें का खा, मेंडलीफ का आवर्त नियम और आधुनिक आवर्त नियम लिखिए। सबसे पहले मेंडलीफ का आवर्त नियम क्या है? मेंडलीफ के आवर्त नियम में जो तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण है, तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण, ये दोनों गुण जो है उसके भारों के आवर्ती फलन होते हैं। मतलब उसके भार के अनुसार रखा गया है कि भार 1, भार 2, भार 3 ऐसे रखा गया है। तो कहने का अर्थ यह है तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण उनके परमाणु भारों के आवर्ती फलन होते हैं मेंडलीफ के आवर्त नियम में। आधुनिक आवर्त नियम में तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण उनके परमाणु क्रमांकों के आधार पर रखा गया। परमाणु क्रमांक मतलब परमाणु संख्या 1, परमाणु संख्या 2, परमाणु संख्या 3, इस प्रकार से, ठीक। तो बोर्ड एग्जाम आपको हेडिंग डाल के लिखना है। हेडिंग क्या डाल लेना है, मेंडलीफ का आवर्त नियम, और जो परिभाषा बताया है वो लिख लेना। इसके बाद हेडिंग क्या डालना है, आधुनिक आवर्त नियम, जो परिभाषा अभी अभी बताया है वो लिख लेना, ठीक। आठवां नंबर, निम्न पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। संतृप्त तथा असंतृप्त कार्बनिक यौगिक। तो बोर्ड एग्जाम में आपको क्या हेडिंग डाल लेना है, संतृप्त कार्बनिक यौगिक। संतृप्त कार्बनिक यौगिक उसे कहते हैं जो एकल बंध द्वारा संतुष्ट होता है, जो एकल बंध द्वारा संतुष्ट होता है संतृप्त कार्बनिक यौगिक कहते हैं, जिसमें सिंगल बॉन्ड हो। और जो डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड यानी जो द्विआबंध या त्रिआबंध द्वारा संतुष्ट होता है उसे हम लोग कहते हैं असंतृप्त कार्बनिक यौगिक। जो एकल बंध द्वारा संतुष्ट हो संतृप्त, और जो डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड द्वारा संतुष्ट हो यानी द्विआबंध त्रिआबंध द्वारा संतुष्ट हो, वो असंतृप्त कार्बनिक यौगिक कहते हैं, ठीक। इसके बाद सजातीय श्रेणी किसे कहते हैं, सजातीय श्रेणी पर टिप्पणी। तो देखो इसका तो कई कई सेट में पूछा गया, हर सेट में हम बता रहे हैं, फिर भी सेट में बता दे रहे हैं। हेडिंग आपको डालना है सजातीय श्रेणी, तो जिसमें कार्बन श्रृंखला का ऐसा समूह, कार्बन श्रृंखला का ऐसा समूह जिसमें हाइड्रोजन एक ही क्रियात्मक समूह द्वारा व्यवस्थित किया जाए, हाइड्रोजन को, यानी कार्बन जो कार्बन का श्रृंखला है, कार्बन की श्रृंखला में हाइड्रोजन को इस प्रकार से व्यवस्थित की जाए कि हाइड्रोजन का जो व्यवस्था क्रम है वो एक ही रूल्स में, एक ही चेन रूल में है। मतलब कहने का अर्थ आपको दिखा देते हैं हम लोगों को। पहले उत्तर नंबर क्या डालना है, उत्तर नंबर 8 का खा, ठीक, उत्तर 8 का खा क्या डालोगे, 8 का खा, और हेडिंग डालोगे सजाती श्रेणी। सजाती श्रेणी किसे कहते हैं, कार्बनिक यौगिकों का वह श्रेणी जिसमें हाइड्रोजन एक ही क्रियात्मक समूह द्वारा व्यवस्थित हो, उसे हम लोग सजातीय श्रेणी कहते हैं। जैसे मान लो कि ये लिखा है CH2, फिर लिखा गया है C2H4, फिर लिखा गया है C3H6, फिर लिखा गया है C4H8। ऐसे मतलब देखिए यहाँ पे कार्बन 1 है तो हाइड्रोजन 2 है, तो 2 एकम 2। फिर देखो यहाँ पे 2 है तो यहाँ पे 4 है, तो 2 दूनी 4, 3 दूनी 6, 4 दूनी 8। ऐसे एक ही प्रकार एक ही क्रियात्मक समूह द्वारा व्यवस्थित की जाए उसे सजातीय सरणी कहते हैं। ठीक, इसके बाद आठवें का गा नंबर, साबुन तथा अपमार्जक की निर्मूलन अभिक्रिया बताइए। साबुन और अपमार्जक की जो निर्मूलन अभिक्रिया है यह भी हमने आपको बता के रखा है। आपको हमने 2021 का जो सेट है, 2021 के सेट जो केमिस्ट्री का सेट है उसमें भी हमने बताया था। आपके 2021 का सेट जो आपके पास सेट दूसरा है, ठीक है, सेट दूसरा है, सेट दूसरे में भी बताया था हमने। इसके बाद हमने पीछे कई सेटों में बताया रखा है, आप लोग पढ़ चुके होंगे, नहीं पढ़ा होगा तो फिर भी बता देते हैं। साबुन तथा अपमार्जक की निर्मूलन अभिक्रिया क्या है? निर्मूलन का मतलब होता है स्वच्छीकारक, स्वच्छीक्रियक। इसमें क्या होता है कि साबुन किस प्रकार से किसी वस्तु को साफ करता है, साबुन मिसिल की सहायता साफ करता है। क्या करते हैं कि सबसे पहले किसी पानी में जब हम लोग साबुन को घोलते हैं तो वो गुच्छों का रूप ले लेती है, गुच्छों का रूप लेती है जिसे मिसिल कहते हैं। मिसिल का दो भाग होते हैं, एक हाइड्रोकार्बन श्रृंखला और एक आयनिक श्रृंखला। हाइड्रोकार्बन श्रृंखला जो है वो जल विरोधी होता है, जल के साथ विलय नहीं होता है, लेकिन वो मैल के साथ विलय होता है। वो मैल के साथ विलय होकर कपड़ों में जाकर चिपक जाता है। कौन? हाइड्रोकार्बन पूंछ, ध्यान रखना है, हाइड्रोकार्बन पूंछ मैल के साथ जाके चिपक जाता है। और इधर से आयनिक सिरा उस हाइड्रोकार्बन श्रृंखला को खींचने की कोशिश करता है। जैसे उसको खींचता है तो वो खींचा चला आता है, लेकिन अपने साथ मैल को ले आता है। इस थोड़ा सा समय लगता है इसमें। इसे कम से कम साबुन वाले घोल में या आपके वॉशिंग पाउडर जो भी पाउडर वगैरह है घोल में कपड़ों को कम से कम समथिंग 15 से 20 मिनट या आधा घंटा तक हमें भिगो कर रखना चाहिए, जिससे कि दोनों क्रिया हो सके। इसे कहते हैं साबुन का निर्मलीकरण यानी स्वच्छीकरण। ठीक है, अब बात बाकी जो अपमार्जक के निर्मूलन है, अपमार्जक के निर्मूलन ये साबुन की अपेक्षा बहुत अधिक अभिक्रियाशील है। जैसे मान लो कि कभी कभी क्या होता है कि हमारे कपड़ों में ग्रीस वगैरह लग जाते हैं ना, ग्रीस या ऑयली पदार्थ, कुछ ऐसा पदार्थ लग जाता है कि वो उठता ही नहीं है। उस समय अपमार्जक पदार्थ का प्रयोग करते हैं। अपमार्जक सेम यही क्रिया करता है, जो हार्ड चीजें होती है ना, उस हार्ड चीजें से ग्रीस जो हट ही नहीं रहा है। जब हम लोग नहीं दुकानों पर गाड़ी वगैरह जैसे सही करने में, जैसे मोटरसाइकिल वगैरह, बाइक वगैरह हो गए, बस वगैरह हो गए, इससे जो मैकेनिक होते हैं उनके कपड़े अधिक बहुत गंदे हो जाते हैं। इन ऐसे कपड़ों को साफ करने में कौन काम आता है? हमारे पास अपमार्जक काम आता है। ठीक, इसके बाद हालांकि इसका सही जो आपका जो पूरा इसका डिस्क्रिप्शन में हमने आंसर डाल के रखा है हर एक क्वेश्चन का, वहां पर जाकर देख लेना, ठीक। और जिस किसी को डिस्क्रिप्शन में आंसर ना मिले तो कमेंट सेक्शन में फटाक से डाल देना, मैं आपको बहुत जल्दी प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। और दोस्तों एक चीज आपको करना है, वीडियो को स्किप नहीं करना है और कमेंट सेक्शन में आपका रोल नंबर जरूर डालना है, ये ध्यान रखना, ठीक। इसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर, अगर आपको ये नहीं करना है तो 8वें का अथवा एथेनोइक अम्ल की निम्नलिखित अभिक्रिया लिखिए। तो एथेनोइक अम्ल की निम्नलिखित के साथ अभिक्रिया करना है। नंबर 1 एस्टरीकरण। एस्टरीकरण किसे कहते हैं? दो कार्बन के बीच अगर ऑक्सीजन है, दो कार्बन के बीच अगर ऑक्सीजन है तो वो एस्टर कहलाता है। क्या कहलाता है? एस्टर। यानी हाइड्रोकार्बन होना चाहिए, ठीक है। हाइड्रोकार्बन में C और H दोनों होना चाहिए। सबसे पहले आठवें का अथवा लिखेंगे हम लोग, क्या लिखेंगे? आठवें का अथवा। तो उत्तर आठवें का अथवा हम लोग सभी की क्रिया करवाएंगे किसके साथ? एथेनोइक अम्ल के साथ। सबसे पहला कंडीशन, एथेनोइक अम्ल का फार्मूला क्या होता है? CH3COOH। क्या फार्मूला होता है? CH3 CH3 number 1, हाँ, COOH ethanoic अम्ल किसके साथ क्रिया करना पसंद कर रहा है? ये क्रिया करना पसंद कर रहा है एस्ट्रीकरण। और एस्ट्रीकरण किसे कहते हैं? हमने अभी कहा है कि कार्बन कार्बन यानी हाइड्रोकार्बन के बीच ऑक्सीजन का होना क्या कहलाता है? एस्ट्रीकरण, ठीक है। एथेनोइक अम्ल की निम्नलिखित अभिक्रिया लिखी है। तो अब ध्यान देना, तो हम लोग क्या करेंगे? एस्टर के साथ क्रिया करवाएंगे। एस्टर क्या हो गया हमारे पास? जैसे हमारे पास ये हो गया CH3 CH3 single bond O CH3, ठीक है। क्या लेंगे हम लोग? CH3। तो यहां पर ये हमारे पास क्या हो गया? हमारे पास एस्टर हो गया। दो हाइड्रोकार्बन श्रृंखला के बीच ऑक्सीजन का होना, ये हमारे पास क्या कहलाता है? एस्टर कहलाता है, ठीक है। अब हमारे पास इसके रिएक्शन के दौरान क्या बनेगा? रिएक्शन के दौरान हमारे पास ये बन जाएगा दोस्तों, इसका जब बैलेंस करेंगे तो बैलेंस नहीं मतलब रिएक्शन करेंगे तो हमारे पास क्या बन जाएगा? CH3, ये भी CH3 है, COOH है, तो यहाँ पे O है, यहाँ पे CH3 है। देख पा रहे हैं रिएक्शन सभी सेम सेम है। सबसे पहले हमारे पास यहाँ पर इसका OH और इसका H, तो ये तो बन जाएगा हमारे पास H2O। क्या बन जाएगा हमारे पास? H2O। अब बाद बाकी सभी को मिला दो, सभी को मिला दो, ये सब मिल जाएंगे। तो ये बन जाएगा हमारे पास CH3, ये वाला CH3 क्या बनेगा? ये वाला CH3 single bond C, ये वाला सिंगल बॉन्ड C, ठीक है। अब यहां पर सिंगल बॉन्ड O, कौन सा O? ये वाला O, और इसका जो O है ये डबल बॉन्ड के रूप में इसके साथ रहेगा, ठीक है। बाद बाकी ये हमारे पास जो क्या बन जाएगा हमारे पास, एक ही इसका CH बना, तो ये हो गया CH2, क्या बचा CH2 CH3।
H2O लिखो। अब ध्यान देना फिर से एक बार, ये CH3 हो गया हमारे पास, इसका ये C हो गया हमारे पास, इसका हमारे पास ये O हो गया हमारे पास, और इसका जो ये O था ये डबल बॉन्ड में आ गया, और ये OH और इसका OH और इसका एक O, इसका एक O, तो ये हमारे पास किस रूप में आ गया, H2O के रूप में आ गया। हमारे पास क्या बचा, CH3C आ गया, इसके बाद हमारे पास ये O आ गया और ये CH3 बचा, तो हमारे पास ये हो गया CH3। तो इस O को हमें हटाना पड़ेगा, ठीक, इस O को हमें हटाना पड़ेगा। तो हम लोग अभी बैलेंस देखेंगे, यहाँ पर कार्बन के चार बंद होना चाहिए ना, तो इस O को यहां से हटाकर हम लोग यहां पर डबल बॉन्ड के रूप में देंगे और यहां पर सिंगल बॉन्ड के रूप में देंगे, तभी हमारे पास क्या हो जाएगा, इसका दो, दो एक तीन और एक चार बंद इसके हो गए, और इसके दो तीन बंद इसके साथ, एक बंद इसके साथ, इसका तीन बंद इसके साथ और एक बंद इसके साथ, तो कार्बन के चार चार बंद भी हो गए। ठीक, ये हमारे किसके साथ बना, एस्टर के साथ। इसके बाद दूसरा क्रिया NaOH के साथ करेगा एथेनोइक अम्ल। तो एथेनोइक अम्ल का फार्मूला क्या होता है, CH3COOH plus किसके साथ करेगा, सोडियम हाइड्रोक्साइड NaOH के साथ क्रिया करेगा। जब NaOH के साथ क्रिया करेगा तो हमें जानते हैं हम लोग कि यहाँ पर Na जो है इसके इस H को हटा देता है, इस H को हटा देगा तो ये जो H है ये किसके साथ जोड़ेगा, इस HOH का जुड़ेगा, तो हो जाएगा H2O। तो यहाँ पर बन जाएगा CH3COONa बन जाएगा, CH3COO और Na और OH और H, ये बन जाएगा H2O। ठीक, तो इसका बैलेंस भी हो गया। इसके बाद हमारे पास किसके क्रिया करेगा, CH3COOH जो है ये क्रिया करेगा NaHCO3, NaHCO3। Reaction के दौरान क्या बनेगा, हम लोग जानते हैं NaH को हटा देगा तो यह हो जाएगा CH3COONa बनेगा, ये H और ये H और इसका O, तो ये बन जाएगा H2O plus यहाँ पर बचा CO2, तो ये बन जाएगा CO2। ठीक, इसके बाद ये करेगा Na2CO3 के साथ क्रिया करेगा हमारे पास। चौथे नंबर पे ये करेगा CH3 जो है COOH जो है ये Na2CO3 के साथ क्रिया करेगा। Na हटाएगा किसको, H को, तो खुद आके जुड़ जाएगा वहां पर, तो ये जाएगा CH3COONa plus ये H और इसका हमारे पास क्या है O, तो हो जाएगा H2O और प्लस CO2, क्योंकि ये हमारे पास CO3 किसमें लेगा, CO2 में। इसका बैलेंस करना पड़ेगा। इसका जब बैलेंस करेंगे तो हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ पर यानी दो बार है तो दो का गुणा करना पड़ेगा। यहाँ पर हम लोग जैसे दो का गुणा करेंगे तो हमारे पास CH3 दो बार हो गया, तो दो का गुणा इसमें भी करना पड़ेगा हमें। तो अब देखो बैलेंस मिलाओ, Na दो बार, Na दो बार, दो बार, CH3COO दो बार, CH3COO दो बार, H दो बार, H दो बार, ठीक है। इसके बाद O तीन बार, O तीन बार और C एक बार, C एक बार, इसका बैलेंस हो गया है, ठीक। ये हमने बैलेंस कर लिया है। अब दोस्तों आठवें का जो का अथवा हो गया था, अब खा देखो, खा में ये कहा गया है निम्न अभिक्रियाओं को लिखिए। अभिक्रियाओं को लिखना है, मीथेन की दहन अभिक्रिया, एथिलीन की योगात्मक अभिक्रिया, प्लास्टर ऑफ पेरिस का जलयोजन। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, मीथेन का दहन अभिक्रिया, तो मीथेन को गर्म करेंगे। सबसे पहले हम लोग क्या लिखेंगे, उत्तर, ध्यान देना, हम लोग लिखेंगे उत्तर आठवें का कौन सा है हमारे पास, आठवें का खा, मीथेन को गर्म करेंगे। किसको गर्म करेंगे हम लोग, मीथेन। मीथेन का फार्मूला क्या होता है, CH4। Methane का फार्मूला होता है CH4। गर्म करेंगे ऑक्सीजन के साथ, दहन मतलब दहन का मतलब ऑक्सीजन के साथ जलाना। मीथेन ऑक्सीजन के साथ जलकर क्या देगा, मीथेन जो है ऑक्सीजन के साथ जलकर CO2 देगा और प्लस H2O देगा, क्योंकि ये C और O2 CO2 और H और O H2O। Balance करो, C एक बार, C एक बार, H चार बार, H दो बार, दो का गुणा कर दो, H हो गया चार बार, O हो गया दो बार, O हो गया दो बार, बैलेंस हो गया। दो बैलेंस नहीं हुआ, नहीं हुआ अभी तक। C एक बार, C एक बार, H चार बार, H चार बार, O हो गया तीन बार, O हो गया यहाँ पर दो बार, तो बैलेंस तो हुआ नहीं। तो इसके लिए हम लोग क्या करना पड़ेगा, इसके लिए दोस्तों हमें आपको बता दें कि इसमें हम लोग दो का गुणा करेंगे। इसमें जैसे दो का गुणा करेंगे तो यहाँ पर O हो गया चार बार और वो दो दो चार बार, ठीक, अब बैलेंस हो गया। दूसरा अभिक्रिया एथिलीन की योगात्मक अभिक्रिया, दूसरा जो है एथिलीन की योगात्मक अभिक्रिया। तो दूसरे, ये तो पहला कंडीशन हो गया। दूसरे कंडीशन में एथिलीन जिसको हम लोग कहते हैं CH2 double bond CH2, क्योंकि एथिलीन में दो कार्बन होना चाहिए और लीन में यानी ईन में डबल बॉन्ड होती है, तो एथिलीन में दो कार्बन हो गए और ये हो गया इसका योगात्मक अभिक्रिया। योगात्मक अभिक्रिया जिसमें हाइड्रोजन जुड़ जाता है उसे योगात्मक अभिक्रिया कहते हैं। तो इसके दौरान क्या बनेगा, CH3 single bond CH3 बनेगा, क्योंकि इस या एक H ये लेगा और एक H ये लेगा, तो ये हो जाएगा CH3 single bond CH3। इसका दो H ना, तो एक इसने लिया और एक इसने ले लिया। अब इसके बाद अब तीन तीन वाले में हमारे पास N ही आएगा, ठीक है, N और N में सिंगल बॉन्ड होता है। और इसके बाद प्लास्टर ऑफ पेरिस का जल योजन, यानी प्लास्टर ऑफ पेरिस में जल मिलाने पर, प्लास्टर ऑफ पेरिस में जल मिलाने पर क्या बनता है हमारे पास, जिप्सम बन जाता है। तो हम लोग लिखेंगे तीसरा कंडीशन में plaster of Paris CaSO4 into half H2O और इसका जल अपघटन कर देंगे, जल के साथ मिला देंगे तो क्या बन जाएगा, जिप्सम। तो CaSO4 into 2H2O, ये हो गया। इसका बैलेंस है क्या, देख लो एक बार। तो बैलेंस हमारे पास यहाँ पे CaSO4 CaSO4 2H2O और यहाँ पे ये हो गया हमारे पास, ये हो गया हमारे पास एक और ये हो गया आधा, तो यहाँ पर दो है। तो हम लोग यहाँ पर हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर हमें बैलेंस करने के लिए यहाँ पर है 1.5 हुआ ना, और यहाँ पर दो है, तो यहाँ पर हम लोग करेंगे 1.5 करेंगे, जब 1.5 करेंगे तभी ये मिलकर हो जाएगा 2H। अब हो गया बैलेंस। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आज के इस वीडियो में दोस्तों हम लोगों ने केमिस्ट्री का संपूर्ण अध्ययन कर लिया है। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बायोलॉजी में, तब तक दोस्तों जय हिंद जय भारत। लीजिए इसका अब स्क्रीनशॉट।